नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant। जो सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ, जो सीरीज़ हमारी चल रही है वो है Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक। इसमें जितने भी विषय आते हैं वो सारे विषय मैं आप लोगों के साथ अपने वीडियो के हर एक भाग में साझा कर रहा हूँ। अब मैं आपको बताना चाहूँगा South Facing plot के बारे में। आपका Plot South Facing है तो आपको नींव की खुदाई किस प्रकार से करनी है। नींव की खुदाई आपने नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से नॉर्थ होते हुए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक, नॉर्थ वॉल की नींव की खुदाई सबसे पहले करनी है। उसके बाद आपने ईस्ट वॉल की नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से ईस्ट होते हुए साउथ ईस्ट कॉर्नर तक नींव की खुदाई करनी है। उसके बाद आपने वेस्ट वॉल पर नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से वेस्ट होते हुए साउथ वेस्ट कॉर्नर तक नींव की खुदाई करनी है। और सबसे बाद में आपने साउथ की दीवार की साउथ ईस्ट कॉर्नर से खुदाई शुरू करके साउथ होते हुए साउथ वेस्ट तक खुदाई करनी है। ये तो हो गया हमारे नींव की खुदाई का सिस्टम। अब इसमें नींव की भराई कैसे करनी है? नींव की भराई सिस्टम तो वही है, उसमें साउथ वेस्ट कॉर्नर को आपने सबसे पहले भरना है। साउथ वेस्ट कॉर्नर से वेस्ट होते हुए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक, south corner, south west corner से साउथ होते हुए साउथ ईस्ट कॉर्नर तक नींव की भराई करनी है। उसके बाद आपने साउथ ईस्ट कॉर्नर से ईस्ट होते हुए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर तक नींव की भराई करनी है। और सबसे बाद में आपने नॉर्थ वॉल की नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ होते हुए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर तक नींव की भराई करनी है। ये तो हो गई हमारी नींव की भराई। अब इसमें कंस्ट्रक्शन किस तरीके से चालू करनी है? जब आपने कंस्ट्रक्शन चालू करनी है तो कंस्ट्रक्शन चालू करते समय आपने ध्यान रखना है जो साउथ वेस्ट में कॉर्नर है उसमें साउथ की दीवार आपकी कम से कम 25% कवर होनी चाहिए। और उसके बाद आपकी वेस्ट की दीवार साउथ वेस्ट कॉर्नर से वेस्ट होते हुए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक ऊंची जानी चाहिए। यानी जो साउथ वेस्ट कॉर्नर है साउथ की दीवार 25% कवर होनी चाहिए और वेस्ट की दीवार आपकी भी पूरी कवर हो सकती है। और साउथ वेस्ट से बनाते हुए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर दीवारों को उठाते हुए चलना है। इस प्रकार आप चारों दिशाओं में Plot के अंदर नींव की खुदाई और नींव की भराई और दीवारों का लेवल किस तरीके से आपने ऊंचा करके चलना है, जिससे कि आपकी अपनी बिल्डिंग समय पे पूरी हो जाए, बिना रुकावट के पूरी हो जाए, बिना एक्स्ट्रा खर्च के पूरी हो जाए।
यदि आप ऐसा करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको कहीं से कहीं तक घर बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट भी कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा और इस पुस्तक को प्रिंट कराकर उन्होंने समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ उठाया। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक भी आपके घर को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज भी ज़रूर लिखें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो भी मैसेज लिखें और आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आई तो भी आप मेरी वीडियो में मैसेज लिख सकते हैं। आप मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है, जो ये सीरीज़ मेरी घर बनाने की चल रही है, ये सीरीज़ सारी की सारी आपके पास कंटिन्यू आती रहेगी। और जब मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन दबाएंगे, तो उससे पहले की जो मेरी लगभग 300 के करीब वीडियो है, आप मेरी उन सभी वीडियो को भी देख सकते हैं। उसमें मेरी जो वीडियो है वो रेजिडेंशियल भी है, कमर्शियल भी है और इंडस्ट्रियल भी है, तो वो सभी वीडियो भी आपके लिए काम ज़रूर आएगी। ज़्यादातर लोग जॉब करने वाले होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनके अपने ऑफिसेज होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके अपनी दुकानें होती हैं और वो अपनी दुकानों में अलग-अलग तरीके के काम करते हैं। तो मैंने बहुत सारे विषयों पर वीडियो बनाई हुई है, मैंने फैक्ट्रीज़ के ऊपर भी बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, तो आप मेरी वो वीडियो भी देखकर भरपूर लाभ उठा सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर इसी सीरीज़ के एक नए भाग पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।